किसी भी सूट को अट्रैक्टिव बनाने के लिए फैब्रिक के साथ साथ इंपॉर्टेंट है कि आपके ड्रेस का कलर कैसा है और आपके ड्रेस की फिटिंग कैसी है। तो अगर आप इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सूट बनवाती हैं तो आपका एक बहुत अच्छा ओवरऑल लुक क्रिएट होता है। तो आज हम कुछ न्यूट्रल colours की बात करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा ROYAL और एक्सपेंसिव लुक देते हैं आपको। तो आज हम कुछ 6 यूनिक कलर की बात करेंगे। अगर आप इन colours के सूट बनवाती हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिच और एक्सपेंसिव लगते हैं। फर्स्ट कलर है हमारा वाइट। यस, वाइट आजकल इस तरीके के स्ट्रेट पैंट के साथ बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कुछ इस तरह के पैटर्न्स के सूट्स की। यस, ये बहुत ज़्यादा लेटेस्ट ट्रेंड में हैं और आप कुछ इस तरीके की फ़्रॉक और प्लाजो के साथ कुछ कंट्रास्ट दुपट्टा मैचिंग करके पहनेंगे तो ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लुक देंगे आपको। उसके बाद हम बात करेंगे हमारे सेकंड नंबर की, जो कि है ब्लैक। यस, ब्लैक की सबसे अच्छी खासियत ये है कि आपको स्लिम दिखाता है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। अगर आप प्लाजो के साथ कुछ इस तरीके की स्ट्रेट kurti सिलवाती हैं जिसमें गोल्डन वर्क होता है, ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लुक आपको देता है, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी लगता है। उसके बाद हम बात करेंगे हमारे इस दूसरे पैटर्न की, जो कि ब्लैक और बेज है। यस, अगर आप इसको पार्टी वेयर में कैरी करती हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लुक आपको देता है। आप देख सकते हैं, आप कुछ इस तरीके के स्ट्रेट kurti के साथ आप नीचे प्लाजो में वर्क करा के इसे एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिच और ROYAL लुक दे सकती हैं। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव लगता है। उसके बाद हम बात करेंगे कुछ इस तरीके के पैटर्न की। आजकल सोशल मीडिया पे ये पैटर्न बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और फ्रॉक के साथ इस स्ट्रेट पैंट के साथ ये आप अगर कंट्रास्ट दुपट्टा कैरी करती हैं तो ये सूट बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लगता है और बहुत एक्सपेंसिव भी लगता है। उसके बाद हम बात करेंगे हमारे ऑलिव कलर की। यस, ये हमारे न्यूट्रल कलर में से सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कलर है। ये एक ऐसा कलर है जो आपको बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लुक देता है। अगर आप कुछ इस तरीके का सूट सिलवाती हैं तो ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और बहुत ही अट्रैक्टिव दिखाता है आपको। उसके बाद आप कुछ इस पैटर्न में आते हैं तो येस, फ्रॉक के साथ ये प्लाजो का पैटर्न अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। बहुत सारे सोशल मीडिया पे भी आप देख सक देखते होंगे, बहुत सारे ब्यूटी ब्लॉगर्स, बहुत सारे Fashion ब्लॉगर्स इसको इस तरीके के पैटर्न के सूट्स आपको बहुत ज़्यादा लेके आते हैं आपके लिए वीडियोस में, ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। उसके बाद हम पार्टी वेयर की बात करेंगे तो पार्टी वेयर के लिए आप कुछ इस तरीके का सूट सिलवा सकती हैं ऑलिव कलर में, जिसके साथ आप प्लाजो और स्ट्रेट kurti के साथ आप थोड़ा Heavy dupatta अगर कैरी करती हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लुक आपको देते हैं। इस तरीके के सूट्स आप मार्केट में बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी हैं। उसके बाद हम बात करते हैं बेज कलर की। यस, न्यूट्रल कलर एक ये बेज ऐसा कलर है जो कि बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लगता है। ये ना तो गोल्डन में होता है, ना तो ये आपका बहुत पिंक में होता है। ये बीच का कलर आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है। कुछ इस तरीके की आप स्ट्रेट पैंट के साथ स्ट्रेट कुर्ता और दुपट्टा कुछ इस तरीके से कैरी करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव और ROYAL लुक आपको देगा। आप इन सूट्स को पार्टीज़ के लिए भी पहन सकते हैं। यस, और उसके बाद हम बात करेंगे कुछ इस तरीके की हैवी सूट्स की जो कि बेज कलर के साथ आते हैं। ये बहुत ज़्यादा रिच और अट्रैक्टिव लगते हैं और आजकल ये fashion में बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं और बहुत ही लेटेस्ट हैं ये। उसके बाद हम बात करेंगे ग्रे कलर की। यस, ग्रे और ऑरेंज एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और रिच लुक देता है आपको। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके सूट को एक नया ट्विस्ट दे सकें तो आप कुछ इस तरीके का सूट बनवाइए। आप कुछ इस तरीके की स्ट्रेट kurti और प्लाजो के साथ दुपट्टे के साथ इसको कैरी करिए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद हम बात करेंगे डार्क ग्रे कलर की। यस, डार्क ग्रे कलर बहुत ही ज़्यादा आपको स्लिम दिखाता है, बहुत फिट दिखाता है और आपके कलर को और अच्छे से उभारता है, आपको थोड़ा गोरा भी दिखाता है। यस, आप इसको मीडियम स्किन टोन के साथ या फिर फेयर स्किन टोन वाले इसको पहनते हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लगता है। उसके बाद हम बात करेंगे कुछ इस तरीके के सूट्स की। यस, स्ट्रेट kurti के साथ ये पैंट के साथ अगर आप कुछ इस तरीके के चंदेरी सिल्क में दुपट्टा कैरी करती हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लगते हैं। आजकल ये बहुत ज़्यादा ऑनलाइन साइट्स पे भी, भी बहुत ज़्यादा ये आ रहे हैं मार्केट में, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं और बहुत ही ज़्यादा stylish और गॉर्जियस लगते हैं और बहुत ही एक्सपेंसिव लुक भी देते हैं आपको। उसके बाद हम बात करेंगे चारकोल कलर की। यस, चारकोल कलर आपने पहले बहुत ही कम सुना होगा, कुछ इस तरीके के colour combination के साथ सूट्स। यस, ये ग्रे नहीं होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा स्मोकी लुक देते हैं आपको। इसके साथ आपका स्मोकी आई लुक बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। तो आप कुछ इस तरीके के सूट, सिंपल स्ट्रेट सूट के साथ अगर पहनती हैं तो बहुत ज़्यादा ROYAL लगते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे फ्रॉक सूट्स की। यस, फ्रॉक सूट्स कभी भी आउट ऑफ fashion नहीं होते हैं। ये अनारकली सूट्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। कुछ इस तरीके का चारकोल में अगर आप इसको सिलवाती हैं या फिर मार्केट से लेती हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिच और ROYAL लुक आपको देते हैं। और अगर आप इसे खुद से बनवाती हैं तो आप बहुत चीप में इसको बनवा सकती हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। उसके बाद हमारा कुछ इस तरीके का फ्रॉक स्टाइल है जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल येट एलिगेंट है। और इसके साथ अब मेरा वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है। Thank you so much for watching this video. I hope आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को SCBRIBE करें एंड लाइक करें। Bye bye.